स्वागत है आपका अपने channel Prabhat Tiwari study IQ पे। बहुत बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है एनआईओएस डीएलएड को लेकर। बच्चों, बहुत बड़ी खबर है, ठीक है, इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे और इसी का इंतजार था और इसी के लिए हम लोग प्रयास कर रहे थे। चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। एक चीज कहूंगा कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो यार, ठीक है, तो प्लीज यार लाइक कर दिया करो, थोड़ा सा हमें भी मोटिवेशन मिले कि आप लोग हम लोगों के सपोर्ट में हो, हम लोगों के साथ हो, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहां पर आप सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने जैसे ही B A sorry N I O S DElEd को बाहर किया तो अभ्यर्थियों के अंदर हड़कंप से मच गया, क्योंकि 28 नवंबर का दोस्तों वो दिन काफी दोस्तों कह सकते हैं मुश्किल भरा था, जब कई अभ्यर्थी मेरे पास ऐसे आए थे जब उनका कहना था कि सर हमको रात को जो है नींद नहीं आई, आगे हम क्या करें, क्या हम लोग का जो एक छत का साया है उड़ गया है, क्योंकि एनआईओएस डीएलएड को बाहर कर दिया गया था। तभी मैंने कहा था बच्चों कोई भी चीज, किसी भी कोई भी प्रॉब्लम्स आपके पास आए तो उससे हताश निराश नहीं होना है, उसका डट कर सामना करना है। और मैंने आप लोगों को हौसला दिलाया था और बहुत सारे अभ्यर्थी मेरे को आज धन्यवाद दे रहे हैं कि सर आप लोग आप लोगों की ही कृपा है कि आज यहां पर एनआईओएस डीएलएड के मुद्दे पर बात हो रही है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बताना चाहता हूं कि एनआईओएस डीएलएड को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थियों ने माननीय प्रधानमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री, माननीय राज्यपाल, माननीय राष्ट्रपति जी को लेटर लिखा और उनसे कहा कि जो है एनआईओएस डीएलएड के सपोर्ट में आइए। और यहां पर इसी का नतीजा है बहुत सारे अभ्यर्थियों ने दोस्तों आप एनसीटी की गजट में संशोधन कर सकते हैं और एनआईओएस डीएलएड को शामिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहली बात मैं नो, नोट डाउन करूंगा कि जो यहां पर एनआईओएस डीएलएड को लेकर जो अभ्यर्थियों का डिमांड्स था, ठीक है, क्योंकि ये विशेषज्ञ भी कह रहे हैं, बहुत सारे विद्वान भी कह रहे हैं कि एनआईओएस डीएलएड के साथ दोस्तों एक छह महीने का इंटरवेंशन कोर्स करा दिया जाए डीएलएड के अभ्यर्थियों के लिए, ठीक है। ये बात दोस्तों लगातार जो तमाम विशेषज्ञ हैं वो कह रहे हैं कि छह महीने का एक कोर्स करा दिया जाए और इसी को लेकर दोस्तों यहां पर बहस ही चल रही थी कि छह महीने का कोर्स करा दी जाए और जो लेटर्स, तमाम लेटर्स भेजे गए हैं प्रधानमंत्री मोदी जी को, इसमें इस बात का जिक्र किया गया है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहां पर अब जो है सरकार भी चाहेगी कि जिनका भी सिलेक्शन होगा, ठीक है, मान के चलिए आपका आगे आने वाली भर्तियों में चयन होता है, उसमें आपका सिलेक्शन होता है, तो छह महीने की कोर्स को दोस्तों ये मंजूरी दे सकती है। और ये चर्चाएं चल रही हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी तक ये सारी बातें पहुंची हैं और इस पर दोस्तों संज्ञान लिया जाना जरूरी है और इसी को लेकर दोस्तों एक मीटिंग का आयोजन किया जाना है। और जैसे ही इस पर कोई अपडेट आती है, क्योंकि ये दोस्तों श्योर हो चुका है कि लगभग कह सकते हैं कि आपका यही नियम, यही रूल जो है एनसीटी की गाइडलाइंस पे फॉलो किया जाएगा, ठीक है। तो बहरहाल अभी इस पर कोई आधिकारिक घोषणाएं नहीं की गई हैं, लेकिन आने वाले कुछ समय पर इस पर आधिकारिक घोषणाएं की जा सकती हैं। बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना है, क्योंकि जैसे ही कोई अपडेट आएगी, ठीक है, जैसे ही कोई अपडेट आएगी हम आपको अपने चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करेंगे, ठीक है।
तो एक चीज कहूंगा, हताश निराश मत होइएगा, क्योंकि आप लोगों के साथ में आपका अपना चैनल खड़ा है, तो बिल्कुल भी पैनिक नहीं करेंगे। और जैसे ही इस पर कोई अपडेट आता है हम आपको चैनल के माध्यम से सूचित कर देंगे। चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए।